क्या है stridhan? आज की इस वीडियो में जानेंगे कि stridhan है क्या। stridhan दो शब्दों का एक संगम है जिसमें कि स्त्री और धन से मिलकर ये शब्द बनता है। जनरल सेंस में अगर बात करें तो stridhan का मतलब होता है कि जो धन एक पर्टिकुलर एक स्त्री को बिलोंग करता है, जो धन एक महिला का है वो stridhan कहलाता है। ठीक है, अक्सर हम देखते हैं कि शादियों में लड़की वाले पक्ष की तरफ से अपनी बेटी को कुछ गिफ्ट दिए जाते हैं। गिफ्ट में ऑर्नामेंट्स हो सकते हैं, ज्वेलरी हो सकती है, बेड हो सकता है, फर्नीचर हो सकता है, कार बाइक हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी हो सकती है। जैसे कि कोई माता पिता चाहते हैं कि हमारी बेटी के नाम पर हर ज़मीन करवाएं तो वो कुछ ज़मीन भी करवा सकते हैं। कुछ कार या बाइक उसके नाम पर देना चाहते हैं तो वो देते हैं नॉर्मली। ठीक है, तो वो किसकी कैटेगरी में आता है? वो आता है stridhan की कैटेगरी में। अब जरूरी है कि समझ लेना चाहिए कि stridhan और दहेज के बीच में क्या डिफरेंस है। एक्चुअली जो stridhan है वो अपने लव एंड अफेक्शन से दी जाती हैं। ठीक है, लव एंड अफेक्शन से मतलब प्यार से दी जाती हैं अपनी बेटी को। ठीक है, ससुराल पक्ष को नहीं दी जाती, सिर्फ और सिर्फ एज ए गिफ्ट अपनी बेटी को दी जाती हैं stridhan, जो उसकी शादी के टाइम पे दी जाती हैं। इसमें जो एब्सोल्यूट राइट है वो एब्सोल्यूट राइट होता है उसकी बेटी का, मतलब जिस माता पिता ने अपने बच्चे को दिया है ना ये गिफ्ट, जो भी ये stridhan कह रहे हैं हम जिसकी बात कर रहे हैं, तो वो stridhan बिलोंग करेगा उस लड़की को, उस महिला को। ठीक है, अब इसमें जो मैटर है, जो, जो हमें ध्यान रखने की बात है वो ये है कि जो कस्टडी है वो मैटर नहीं करती है। क्योंकि अब देखिए, एक लड़की शादी करके अपने ससुराल जा रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो अपने ससुराल में रहेगी। अब जब वो अपने ससुराल में रह रही है तो उसका सामान जो उसको गिफ्ट में मिला है वो भी वहीं पे रखा जाएगा। अब मान लीजिए कि वो जो घर है वो उसके फादर इन लॉ के नाम पर है, उसके ससुर के नाम पर है। अब घर ससुर के नाम पर है तो कस्टडी किसकी है? कस्टडी बेशक उनकी हो, वहां पर रह रहे हैं, सब एक साथ रह रहे हैं, लेकिन एब्सोल्यूट ऑनर वो लड़की ही है जिसको वो शादी में गिफ्ट के तौर पर मिले हैं। लेकिन दहेज में ऐसा नहीं होता, मतलब कि डोवर में ऐसा नहीं होता। डोवर जो है वो ससुराल पक्ष के द्वारा मांग कर लिया जाता है, पर्टिकुलर एक चीज की डिमांड, उसको हम डोवर की कैटेगरी में काउंट करते हैं। अगर शादी के समय ससुराल पक्ष से कोई सास, ननंद या फिर कोई देवर जेठ या ससुराल वाले कोई भी पक्ष से कोई उनका रिश्तेदार उनकी बहू को कुछ भी दे के जा रहा है, कोई गिफ्ट दे के जा रहा है, ठीक है, कुछ भी गिफ्ट के अंदर वही सब बातें हैं, फर्नीचर वगैरह या फिर कुछ भी ऑर्नामेंट्स, ज्वेलरी, कुछ भी गिफ्ट कर रहे हैं और वो इस इंटेंशन से कर रहे हैं कि ये हमारे घर में आएगा और हमारा हो जाएगा, तो भूल जाइए इस चीज़ को, क्योंकि वो उसके एब्सोल्यूट ओनर बन चुके हैं, वो लड़की जिसको आप सबने ये सब गिफ्ट किया है। ओके, हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग जो stridhan है उसको दो प्रकार से काउंट किया जा सकता है, एक है सौदी का और दूसरा है नॉन सौदी का। अब सौदी का और नॉन सौदी का क्या होता है? सौदी का के अंदर वो कैटेगरीज आ जाती हैं गिफ्ट की जो कि उनके पेरेंट्स और उनके लव अफेक्शन वाले पर्सन ने उनको गिफ्ट किया है, ठीक है, लड़की पक्ष वाले ने। या फिर अगर बात करें तो नॉन सौदायिका की, तो वो ये है कि जिसमें मतलब जैसे शादी में बहुत से लोग ऐसे भी आते हैं जो स्ट्रेंजर्स होते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ गिफ्ट करके जाते हैं, लाइक, अ, चांदी की कोई छोटी ऑर्नामेंट या कोई ज्वेलरी या फिर कुछ भी वो जो गिफ्ट करके जाते हैं वो नॉन सौदायिका के अंदर काउंट। या फिर उस लड़की ने, स्त्री जो है उसने खुद अपनी कमाई से कुछ गेन किया है, कोई प्रॉपर्टी खरीदी है, अगर वो उसको लेके अपने ससुराल में जा रही है तो वो भी नॉन सौदायिका के अंदर stridhan काउंट होगा। अब अगर मान लीजिए कि एक लड़की को stridhan दे दिया है और stridhan अब उनके घर में है, ससुराल पक्ष में है, कुछ डिस्प्यूट होता है और लड़की अपने ससुराल में नहीं रहना चाह रही और ससुराल वाले भी उसको नहीं रख रहे हैं, लेकिन stridhan देने से मना कर रहे हैं, जो उसका गिफ्ट था, जो उसके बेड फर्नीचर्स और कूलर एसी थे वो देने से मना कर रहे हैं, तो अब क्या होगा? तो वो कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं 405 406 of Indian Penal Code criminal breach of trust के बीच में। यहाँ पर यह बताया जाता है कि जब एक stridhan जो है ससुराल में बेशक से रखा है, लेकिन ससुराल वाले उसके कस्टडी में तो है वो सामान, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसके ओनर है। एब्सोल्यूट ओनर, रियल ओनर जो है वो स्त्री ही है जिसको वो गिफ्ट आर्टिकल्स गिफ्टेड हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और कमेंट में लिख के बताओ कि कैसी लगी है, ठीक है।